Hello friends, welcome to gs analysis centre. तो डेली करंट अफेयर के सेशन में आज हम डिस्कस करेंगे 16 जनवरी का करंट अफेयर। और यदि इसका PDF डाउनलोड करना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले पिछले क्लास का क्विक रिवीजन कर लीजिए और वीडियो का अंत में आपसे दो प्रश्न पूछूंगा, उसका आंसर आपको नीचे कमेंट में लिखना है। अब चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2022 में भारत किस स्थान पर है? इसमें भारत तिरासीवें स्थान पर है। पहले स्थान पर पूछे तो याद रखिए जापान और सिंगापुर पहले स्थान पर है। भारतीय रेलवे ने यात्रियों के खोए हुए सामानों को ट्रैक करने के लिए किस मिशन को लॉन्च किया है? मिशन अमानत। संयुक्त राष्ट्र ने चालू वित्त वर्ष यानी 2021-22 में भारत की आर्थिक वृद्धि दर कितना रहने का अनुमान लगाया है? 6.5%। इसरो के नए चेयरमैन कौन बने हैं? एस सोमनाथ। टोक्यो ओलंपिक में कांस्य पदक जीतने वाली मुक्केबाज लवलीना बोरगोहेन को किस राज्य ने पुलिस उप अधीक्षक यानी डीएसपी पद पर नियुक्त किया है? असम की सरकार ने। ग्लोबल प्राइवेट बैंकिंग अवार्ड्स 2021 में हाल ही में किसे भारत का सर्वश्रेष्ठ निजी बैंक का पुरस्कार दिया गया? एचडीएफसी बैंक को। भारत ने किस देश को घटते विदेशी मुद्रा भंडार और खाद्य तेल के आयात के लिए 900 मिलियन डॉलर ऋण देने की घोषणा की है? श्रीलंका को। भारतीय ऐतिहासिक अनुसंधान परिषद के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? रघुवेंद्र तंवर। 2023 में प्रथम विश्व बधिर टी ट्वेंटी क्रिकेट चैंपियनशिप का आयोजन कहां पर किया जाएगा? भारत को इसकी मेजबानी सौंपी गई है और भारत में केरल में इसका आयोजन किया जाएगा। आंध्र प्रदेश सरकार ने सरकारी कर्मचारियों की सेवानिवृत्ति आयु 60 वर्ष से बढ़ाकर कितना कर दिया है? बासठ वर्ष। एनडीटीवी के किस मशहूर पत्रकार का 14 जनवरी 2022 को दिल का दौरा पड़ने से निधन हो गया? कमाल खान। माया एंजेलो किस देश के सिक्के पर दिखाई देने वाली पहली अश्वेत महिला बनी है? अमेरिका। तो अब चलिए आज का पहला क्वेश्चन है, भारतीय रेलवे ने ट्रेन गार्ड के पद के नाम को बदलकर क्या कर दिया है? तो देखिए इंडियन रेलवे ने ट्रेन गार्ड के पद के नाम को बदल दिया है, अब इसका नया नाम होगा train manager. Option A right answer. तो जैसे कि असिस्टेंट गार्ड होता है, इसे अब assistant passenger train manager, goods guard को अब गुड्स ट्रेन मैनेजर, वहीं मेल या एक्सप्रेस गार्ड को अब मेल या एक्सप्रेस ट्रेन मैनेजर के रूप में जाना जाएगा। इंडियन रेलवे की बात करें तो हाल ही फिलहाल में रेलवे बोर्ड के नए चेयरमैन और सीईओ कौन बने हैं? विनय कुमार त्रिपाठी। रेल मंत्री कौन है? अश्विनी वैष्णव। अब हाल ही फिलहाल में जो भी नाम बदले गए हैं इन्हें भी याद रखिएगा, आगामी परीक्षाओं के लिए इंपॉर्टेंट है।
गुजरात में स्थित है केवड़िया रेलवे स्टेशन, इसका नाम बदलकर रखा गया है एकता नगर रेलवे स्टेशन। हावड़ा कालका मेल का नाम बदलकर रखा गया है Netaji express. Habibganj railway station का अब नया नाम है Rani Kamlapati railway station. Patalpani railway station का अब नया नाम है Tantya Mama railway station. Jhansi railway station जो कि उत्तर प्रदेश में है, इसका अब नया नाम है वीरांगना लक्ष्मीबाई रेलवे स्टेशन। यहाँ पे ध्यान रखिए, हबीबगंज रेलवे स्टेशन और पतालपानी रेलवे स्टेशन ये मध्य प्रदेश में है। आकाशवाणी संगीत सम्मेलन का अब नया नाम है पंडित भीमसेन जोशी संगीत सम्मेलन। प्राइवेट एयरलाइंस कंपनी है गो एयर, अब इसका नया नाम है go first. Indian broadcasting foundation का अब नया नाम है Indian broadcasting and digital foundation. सारे इंपॉर्टेंट है दोस्तों, याद रखिए। मध्य प्रदेश में स्थित है छिंदवाड़ा विश्वविद्यालय, इसका नाम बदलकर रखा गया है राजा शंकर शाह विश्वविद्यालय। राष्ट्रीय डिजिटल स्वास्थ्य मिशन का अब नया नाम है प्रधानमंत्री डिजिटल स्वास्थ्य मिशन। मिड डे मील योजना जो चलाई जा रही है, आ, सरकारी स्कूलों में चलाई जाती है, दोपहर में बच्चों को भोजन दिया जाता है, अब इसका नया नाम है पीएम पोषण। नेक्स्ट, गणतंत्र दिवस समारोह अब हर साल 24 जनवरी के बजाय किस दिन से शुरू होगा? तो देखिए, भारत में गणतंत्र दिवस यानी रिपब्लिक डे हर साल 26 जनवरी को मनाया जाता है और 26 जनवरी से पहले 24 जनवरी से ही गणतंत्र दिवस समारोह शुरू हो जाता है, लेकिन अब हर साल 23 जनवरी से गणतंत्र दिवस समारोह शुरू हो जाएगा। ऑप्शन बी राइट आंसर। 23 जनवरी को सुभाष चंद्र बोस की जयंती मनाई जाती है, इसी वजह से यह फैसला लिया गया है। ठीक है, इसके अलावा इस साल 23 जनवरी को प्रथम पराक्रम दिवस मनाया जाएगा। पिछले साल इसकी घोषणा की गई थी कि हर साल 23 जनवरी को सुभाष चंद्र बोस की जयंती के अवसर पर पराक्रम दिवस मनाया जाएगा, तो इसे भी याद रखिए। चलिए अगला क्वेश्चन है, केंद्रीय खेल मंत्रालय ने भारतीय भारोत्तोलन के लिए पहले हाई परफॉर्मेंस डायरेक्टर यानी एचपीडी के रूप में किसकी नियुक्ति की मंजूरी दी है? तो देखिए, भारतीय भारोत्तोलन के लिए पहले हाई परफॉर्मेंस डायरेक्टर के रूप में नियुक्त हुए हैं Avinash Pandu. Option C right answer. कहाँ के हैं ये? ये मॉरिशस के हैं। तो मॉरिशस के अविनाश पांडु को 2024 पेरिस ओलंपिक तक के लिए भारतीय भारोत्तोलन के लिए हाई परफॉर्मेंस डायरेक्टर के रूप में नियुक्त किया जाएगा। तो यहाँ पे एक चीज़ नोटिस करिए, 2024 में कहाँ पर ओलंपिक खेलों का आयोजन किया जाएगा? पेरिस में। 2020 में टोक्यो में आयोजित किया गया था, यानी 2020 वाला 2021 में टोक्यो में आयोजित किया गया था।
चलिए अगला क्वेश्चन है, 15 जनवरी 2022 को किसने अपना चौहत्तरवां दिवस मनाया? तो देखिए बताइए 15 जनवरी को कौन अपना दिवस मनाता है? भारतीय सेना यानी इंडियन आर्मी। हर साल 15 जनवरी को भारतीय सेना दिवस मनाया जाता है और 15 जनवरी 2022 को भारतीय सेना ने अपना चौहत्तरवां दिवस मनाया। ऑप्शन डी राइट आंसर। ठीक है, 15 जनवरी को ही यह दिवस क्यों मनाया जाता है? क्योंकि भारतीय सेना की स्थापना तो किसी और दिन की गई थी, लेकिन दिवस मनाया जाता है 15 जनवरी को, क्योंकि 15 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को भारत के के एम करियप्पा भारतीय सेना के प्रथम भारतीय प्रमुख बने थे। उसके पहले जितने भी भारतीय सेना के चीफ बनते थे सारे के सारे अंग्रेज होते थे, लेकिन पहली बार किसी भारतीय को भारतीय सेना प्रमुख बनाया गया था 15 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को, इसीलिए हर साल 15 जनवरी को भारतीय सेना दिवस मनाया जाता है। भारतीय सेना की बात करें तो हाल ही में भारतीय सेना ने मध्य प्रदेश के महू में एक क्वांटम प्रयोगशाला की स्थापना की है। वहीं भारतीय सेना ने वेब आधारित मैसेजिंग ऐप लॉन्च किया है, इसका नाम है एसिग्मा। एसिग्मा का फुल फॉर्म होता है army secure indigenous messaging application. इसके पहले भी भारतीय सेना ने एक व्हाट्सएप के जैसा ही ऐप लॉन्च किया था, इसे भी याद रखिएगा। इसका नाम है साई यानी secure application for the internet. भारतीय सेना का पहला green solar energy harnessing plant कहाँ स्थापित किया गया है? सिक्किम में। भारतीय सेना की स्थापना कब हुई थी? 26 जनवरी 1950 को। और भारतीय सेना दिवस मनाया जाता है 15 जनवरी को। मुख्यालय नई दिल्ली में है। वर्तमान में भारतीय सेना के चीफ कौन है? मनोज मुकुंद नरवणे। और इन्हें कुछ दिन पहले ही chairman of chief of staff committee भी बनाया गया है। इंडियन आर्मी के वाइस चीफ हैं वर्तमान में चंडी प्रसाद मोहंती। इंडियन आर्मी का आदर्श वाक्य है सर्विस बिफोर सेल्फ। ठीक है, और इंडियन आर्मी के प्रथम भारतीय प्रमुख कौन थे? के एम करियप्पा। अगला क्वेश्चन है, भारत से BrahMos supersonic cruise missile system खरीदने के लिए समझौता करने वाला पहला देश कौन बना है? तो आप सभी को पता होगा कि भारत में रूस के सहयोग से ब्रह्मोस मिसाइल का निर्माण किया जाता है। अब भारत जो है इस मिसाइल को बेचेगा भी, और इसके लिए पहली बार फिलीपींस ने भारत के भारत के साथ समझौता किया है। तो ऑप्शन ए राइट आंसर, यानी भारत से ब्रह्मोस मिसाइल खरीदने वाला विश्व का पहला देश बन गया है फिलीपींस। ठीक है, कितने का ये सौदा है? तो लगभग 375 मिलियन डॉलर का ये सौदा है। भारत में ब्रह्मोस मिसाइल का निर्माण कौन करता है? ब्रह्मोस एरोस्पेस लिमिटेड। वैसे भारत में इसका डिजाइन और विकास किया गया है डीआरडीओ द्वारा, लेकिन निर्माण किया जाता है ब्रह्मोस एरोस्पेस द्वारा। ब्रह्मोस जो मिसाइल है इसका नाम रखा गया है भारत की ब्रह्मपुत्र नदी और रूस के मोस्कावा नदी के नाम पर। ब्रह्मोस मिसाइल जो है यह सतह, समुद्र और हवा से लॉन्च किया जा सकता है।
फिलीपींस की बात करें तो इसके राजधानी है मनीला। मनीला में ही एशियाई विकास बैंक का मुख्यालय है। फिलीपींस के वर्तमान में राष्ट्रपति हैं रोड्रिगो दुतेर्ते। यहाँ की संसद का नाम है कांग्रेस और करेंसी है पेसो। पेसो जो करेंसी है बहुत सारे देशों में चलती है, जैसे कि Argentina, Chile, Colombia, Dominican Republic, Cuba और मेक्सिको। नेक्स्ट, दक्षिण अफ्रीका के धरती पर टेस्ट क्रिकेट में शतक लगाने वाले पहले भारतीय विकेट कीपर बल्लेबाज कौन बन गए? क्वेश्चन को ध्यानपूर्वक पढ़िए। दक्षिण अफ्रीका के धरती पर टेस्ट क्रिकेट में शतक जड़ने वाले यानी सेंचुरी बनाने वाले पहले भारतीय विकेट कीपर बल्लेबाज कौन बने हैं? राइट आंसर है ऑप्शन बी ऋषभ पंत। ठीक है, तो हाल ही में भारत और दक्षिण अफ्रीका के बीच में तीन टेस्ट की एक श्रृंखला आयोजित की गई थी। वैसे ये सीरीज जीत लिया है दक्षिण अफ्रीका ने। ठीक है, ऑप्शन बी राइट आंसर। दक्षिण अफ्रीका की बात करें तो इसकी तीन राजधानियां हैं। केप टाउन लेजिस्लेटिव कैपिटल है, ब्लूमफोंटेन जुडिशियल कैपिटल है, प्रिटोरिया एग्जीक्यूटिव कैपिटल है। यहाँ के राष्ट्रपति हैं सिरिल रामाफोसा और करेंसी है साउथ अफ्रीकन रैंड। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में गेटवे टू हेल नामक गैस क्रेटर को सुर्खियों में देखा गया, ये किस देश में स्थित है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेगा आगामी परीक्षाओं के लिए, इसे ध्यान में रखिए। गेटवे टू हेल जो है ये एक गैस क्रेटर है जो कि स्थित है तुर्कमेनिस्तान में। हाल ही में इसे सुर्खियों में देखा गया। क्यों देखा गया? क्योंकि देखिए गेटवे टू हेल जो है ये लगभग पिछले 50 सालों से जल रहा है, लेकिन हाल ही में तुर्कमेनिस्तान की सरकार ने इसे बुझाने का आदेश जारी किया है, यानी अब इस क्रेटर को बुझा दिया जाएगा। तो गेटवे टू हेल ये कहाँ पर है? तुर्कमेनिस्तान में है। तो ये एक विशाल प्राकृतिक गैस क्रेटर है जो कि तुर्कमेनिस्तान के राजधानी आशगाबाद से 260 किलोमीटर दूर काराकुम रेगिस्तान में स्थित है और ये पिछले 50 सालों से जल रहा है। गेटवे टू हेल को दरवाजा गैस क्रेटर या फिर नर्क का दरवाजा कहा जाता है। 2018 से गेटवे टू हेल का आधिकारिक नाम है शाइनिंग ऑफ काराकुम। ठीक है, तुर्कमेनिस्तान की बात करें तो इसके राजधानी है अशगाबाद। यहाँ के राष्ट्रपति वर्तमान में गुरबांगुली बर्डी मुखामेदोव। यहाँ की करेंसी का नाम है मनत। नेक्स्ट, ऑनलाइन बीमा प्लेटफॉर्म रीन्यू बाई के ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? तो ऑनलाइन बीमा प्लेटफॉर्म है रीन्यू बाई, इसके ब्रांड एम्बेसडर बने हैं अभिनेता Rajkummar Rao. Option D right answer. Renew by जो कंपनी है इसकी स्थापना 2015 में की गई थी। इसका मुख्यालय गुरुग्राम में है। गुरुग्राम में ही अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का मुख्यालय है और अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन एकमात्र ऐसा अंतर्राष्ट्रीय संगठन है जिसका मुख्यालय भारत में है। रीन्यू बाई के वर्तमान में चेयरमैन है बॉबी पवार। अभी हाल ही फिलहाल में बहुत सारे ब्रांड एम्बेसडरों की नियुक्ति की गई है, इन्हें भी याद रखिएगा, आगामी परीक्षाओं के लिए इंपॉर्टेंट बनेगा। बैंक ऑफ बड़ौदा जो बैंक है इसकी ब्रांड एम्बेसडर बनी है महिला cricketer Shafali Verma. Equitas small finance bank के ब्रांड एम्बेसडर बनी है रानी रामपाल और स्मृति मंधाना। अमृतांजन हेल्थ केयर के ब्रांड एम्बेसडर बनी है मीराबाई चानू और बजरंग पुनिया। कोइन डीसीएक्स के ब्रांड एम्बेसडर बने हैं अमिताभ बच्चन और आयुष्मान खुराना। वहीं coin switch Kuber coin switch Kuber और कोइन डीसीएक्स ये भारतीय क्रिप्टो करेंसी एक्सचेंज है, ठीक है। इसमें कोइन स्विच कुबेर के ब्रांड एम्बेसडर बनाए गए हैं रणबीर सिंह। टाटा लाइफ इंश्योरेंस के ब्रांड एम्बेसडर नीरज चोपड़ा हैं। अरुणाचल प्रदेश की सरकार ने राज्य का ब्रांड एम्बेसडर बनाया है संजय दत्त को। Kitchen ware brand wonder chef की ब्रांड एम्बेसडर बनी है कृति सैनन, जो कि अभिनेत्री हैं। चलिए अगला क्वेश्चन है, हाल ही में खबरों में रहा रेड सैंडर्स किसकी प्रजाति है? तो रेड सैंडर्स जो है ये एक वृक्ष की प्रजाति है। Option B right answer. क्यों चर्चा में था? क्योंकि रेड सैंडर्स को हाल ही में International Union for Conservation of Nature, ध्यान रखिए IUCN का फुल फॉर्म होता है International Union for Conservation of Nature, इसने हाल ही में रेड लिस्ट में संकटग्रस्त श्रेणी में डाल दिया है रेड सैंडर्स को, ठीक है। रेड सैंडर्स को ही लाल चंदन भी कहा जाता है, जो कि दक्षिण भारत के पूर्वी घाट पर्वत श्रृंखला की एक पेड़ की प्रजाति है। IUCN की बात करें तो इसकी स्थापना की गई थी 5 अक्टूबर 1948 को। मुख्यालय स्विट्जरलैंड के ग्लैंड में है। वर्तमान में इसके डायरेक्टर जनरल हैं डॉक्टर ब्रूनो ओबेरले, अध्यक्ष हैं यानी प्रेसिडेंट हैं राजन अल मुबारक। अगला क्वेश्चन है, केंद्रीय संस्कृति राज्य मंत्री मीनाक्षी लेखी ने पूर्वोत्तर राज्यों की संस्कृति को बढ़ावा देने के लिए कहां पर नॉर्थ ईस्ट ऑन व्हील्स अभियान लॉन्च किया है? तो हाल ही में केंद्रीय केंद्रीय संस्कृति राज्य मंत्री मीनाक्षी लेखी ने नई दिल्ली में नॉर्थ ईस्ट ऑन व्हील्स अभियान लॉन्च किया है। किस लिए? पूर्वोत्तर राज्यों की संस्कृति को बढ़ावा देने के लिए। वैसे ये अभियान जो है इसी साल अप्रैल महीने में 8 से 16 अप्रैल के बीच में आयोजित किया जाएगा नई दिल्ली में। और इस अभियान के लिए पूरे देश से 75 बाइकरों का चयन किया जाएगा और ये छः समूह में यात्रा करते हुए उत्तर पूर्व क्षेत्र में लगभग 9000 किलोमीटर की दूरी तय करेंगे। अब दिल्ली से रिलेटेड जो भी लेटेस्ट करंट अफेयर बने हैं इनका एक बार फटाफट रिवीजन कर लीजिए। आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के छात्रों को मुफ्त कोचिंग और वित्तीय मदद देने के लिए जय भीम मुख्यमंत्री प्रतिभा विकास योजना लॉन्च की गई है दिल्ली में। सरकारी योजनाओं का लाभ श्रमिकों तक पहुंचाने के उद्देश्य से श्रमिक मित्र योजना लॉन्च किया गया है। बच्चों की सुरक्षा सुरक्षा के लिए दिल्ली पुलिस ने अभया पहल लॉन्च किया है। दिल्ली के सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले बच्चों को मेंटर द्वारा मार्गदर्शन प्रदान करने के लिए देश का मेंटर कार्यक्रम लॉन्च किया गया है और देश के मेंटर कार्यक्रम के ब्रांड एम्बेसडर बने हैं अभिनेता सोनू सूद। समाज के कमजोर वर्गों से स्कूल छोड़ने वालों को कौशल प्रशिक्षण प्रदान करने के लिए और शिक्षित करने के लिए दिल्ली पुलिस ने उन्नति नामक लर्निंग प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है।
बच्चों की पोषण और स्वास्थ्य संबंधी जरूरतों को पूरा करने के लिए आंगनवाड़ी ऑन व्हील्स अभियान लॉन्च किया गया है। नई दिल्ली के पूसा में दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा राष्ट्रीय जीन बैंक स्थापित किया गया है। देश का पहला स्मॉग टावर भी दिल्ली में ही स्थापित किया गया। प्रथम खेलो इंडिया महिली, महिला हॉकी लीग अंडर 21 आयोजित किया गया दिल्ली में और दिल्ली एयरपोर्ट पर देश का पहला प्राइवेट जेट टर्मिनल स्थापित किया गया है। दिल्ली में जो एयरपोर्ट है उसका नाम क्या है? Indira Gandhi international airport. Delhi अपनी सीमा भारत के दो राज्यों से शेयर करता है। दिल्ली के अंदर शासित प्रदेश है, ये अपनी सीमा हरियाणा और उत्तर प्रदेश से शेयर करता है। मुख्यमंत्री हैं अरविंद केजरीवाल। जिले, जिलों की संख्या 11 है। डिप्टी सीएम है मनीष सिसोदिया। लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं अनिल बैजल। दिल्ली हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस हैं धीरूभाई नारायण भाई पटेल। दिल्ली में लोकसभा सीट की संख्या 7, राज्यसभा सीट 3, विधानसभा सीट की संख्या 70 है। चलिए अगला क्वेश्चन। जोस डेनियल ओर्टेगा सावेद्रा किस देश के लगातार चौथी बार राष्ट्रपति बने हैं? तो Jose Daniel Ortega Saavedra Central American country है निकारगुआ। निकारगुआ के ये लगातार चौथी बार राष्ट्रपति बनाए गए हैं। वैसे ये पांचवी बार राष्ट्रपति बने हैं, लेकिन लगातार चौथी बार राष्ट्रपति बने हैं निकारगुआ के। निकारगुआ की राजधानी है मानागुआ। यहाँ की करेंसी है कोर्डोबा। अगला क्वेश्चन, भारत सरकार ने हाल ही में जीवन बीमा निगम यानी एलआईसी में कितने प्रतिशत प्रत्यक्ष विदेशी निवेश यानी एफडीआई की मंजूरी दी है? तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेगा, इसे भी याद रखिएगा। हाल ही में भारत सरकार ने एलआईसी में 20% एफडीआई की मंजूरी दे दी है। Option C right answer. वैसे वर्तमान समय में भारत में बीमा क्षेत्र में अधिकतम 74% एफडीआई की अनुमति है। एलआईसी की बात करें तो स्थापना हुई थी 1 सितंबर 1956 को, मुख्यालय मुंबई में है। वर्तमान में एलआईसी के चेयरमैन हैं एम आर कुमार। तो फ्रेंड्स, यह था हमारा आज का करंट अफेयर। वीडियो पसंद आया है तो लाइक और शेयर जरूर करना। अब लास्ट क्विज का आंसर जान लीजिए। पहला क्वेश्चन था, भारत में 1 लाख लोगों को साइबर के क्षेत्र में कौशल प्रदान करने के लिए किसने साइबर सुरक्षा कौशल कार्यक्रम शुरू किया है? राइट आंसर था ऑप्शन डी माइक्रोसॉफ्ट ने। दूसरा क्वेश्चन था, हीरो सीनियर महिला राष्ट्रीय फुटबॉल चैंपियनशिप 2021-22 का खिताब किसने जीता है? इसका राइट आंसर था ऑप्शन सी मणिपुर। अब चलिए आज का पहला क्वेश्चन है, 11 दिसंबर 2021 को किस थीम के साथ अंतर्राष्ट्रीय पर्वत दिवस मनाया गया? दूसरा क्वेश्चन है, आठवां कलिंग साहित्य महोत्सव 2021 किस शहर में आयोजित किया गया? दोनों क्वेश्चन का आंसर नीचे कमेंट करके बताइए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।